Hello friends, welcome back to my channel Bhog Vatika. मैं मंजू अपने चैनल पर आपका स्वागत करती हूँ। आज मैं बताऊंगी कि कैसे हम मलाई को स्टोर करके उसमें से मक्खन निकालेंगे और मक्खन से हम देसी घी बनाएंगे। सर्दियों के मौसम में मक्खन निकालना बहुत ही टफ लगता है, लेकिन मैं इजी वे से आज आपको बताऊंगी कि कैसे हम सर्दियों में मलाई में से मक्खन निकाल कर देसी घी बनाऊंगी। सबसे पहले अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैंने एक कटोरा मलाई स्टोर करके रखी थी फ्रिज में। मैं इसको ब्लेंडिंग जार में डाल दूँगी। मैं आधा जार ही भरूँगी बस। आधा जार भर के मैं इसको एक मिनट के लिए ब्लेंड कर लूँगी। मिक्सर जार में मैं इसको एक ही मिनट के लिए ब्लेंड करूँगी बस। इसके बाद मैं इसमें गुनगुना पानी मिला दूँगी। गुनगुना पानी एक गिलास मिलाया है मैंने। इसकी हेल्प से मलाई में से मक्खन अलग हो जाएगा और इसको फिर से मैं एक से दो मिनट के लिए ब्लेंड कर लूँगी। ये देखिए, आप देख सकते हैं पानी अलग हो गया है और मक्खन अलग हो गया है। अभी मैं मक्खन को निकाल लूँगी। इसको बॉल बनाते हुए हल्का शेक करेंगे और उसमें से एक्स्ट्रा पानी को रिमूव करते हुए हम सारा मक्खन निकाल कर कढ़ाई में रखते जा रहे हैं। ये देखिए, मैंने गैस को ऑन कर दिया है। धीरे धीरे मक्खन मेल्ट होने लगा है। स्टार्टिंग में फ्लेम को हाई रखना है और धीरे धीरे जैसे ही इसमें उबाल आने लगेगा, उबाल आने के बाद इसकी फ्लेम को मीडियम कर देना है और बीच बीच में चलाते हुए इसको पकाना है। अभी फ्लेम को मैंने मीडियम रखा है। मीडियम फ्लेम पे हम इसे चलाते जाएंगे। ये देखिए, इसमें से घी बनना स्टार्ट हो गया है। घी अलग हो गया है। ये देखो, ये घी बन के तैयार हो चुका है। अभी मैं फ्लेम को बंद कर देती हूँ और हम घी को छान लेंगे। इसमें से जो मलाई का वेस्ट बच रहा है इसको हम फेंकेंगे नहीं, इसको मैं ग्रेवी को बनाने के लिए यूज़ करूँगी। सब्जी की ग्रेवी बहुत टेस्टी बनती है इससे। ये देखिए, हमारा घी बन के तैयार हो गया है। इजीली आप भी मलाई को फ्रिज में स्टोर करके उसमें गर्म पानी मिलाकर मक्खन निकाल कर शुद्ध देसी घी बना सकते हैं। सर्दियों में गर्म पानी मिलाएं और गर्मियों में ठंडा फ्रिज का पानी मिलाकर सेम प्रोसेस के साथ शुद्ध देसी घी आप घर में आसानी से बना सकते हैं। आपको वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.